सो हेलो कंटेंट आर्मी मैं हूँ देवांचू और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ नेट्फिक्स पे रिलीज हुई नई फिल्ड बुल बुल का रिव्यू सो बिना टाइम पास किये लेट्स गेट स्ट्रेट इंटु इट सो सबसे पहले मैं बता दू कि इस मूवी को डारेक्ट किया है अनवीता दतने और ये मूवी की लैंड टेर घंटे की है और मैं पहले ही बोल दू अगर आप इसे हॉरर मूवी समझने की कोशिश कर रहे तो आपको इसमें कोई हॉरर मोमेंट सो नहीं मिलेगा और अगर मैं सीधे साधे सब्समें बोलू तो ये एक मूवी डिसेंट वाच है जो हमें कभी तो बहुत अच्छी लगती है तो कभी तो बहुत इसमें इलोजिकल सीन्स भी है सब बात करें मूवी के प्लोट के बारे में तो मैं कुछ जादा तो नहीं बताना चाहता नहीं तो आपको स्पोयल हो जाएगी ये मूवी फिर भी अकर मैं थोड़ा आइडिया देना चाहूं स्टोरी के बारे में तो हमें दिखाया जाता है 1881 का बेंगाल और बुलबुल जो अब ये बच्ची है और उसकी शादी होती है इंदरा निल से और इंदरे निल का जोलवा भाई भी है जिसका नाम है महिंदरा लेकिन हमें फिर पता चलता है कि बुलबुल इंदरा निल के छोटे भाई सत्या को पसंद करती है और उसकी एज़ भी उसी के आसपास की है और फिर उसे इसी वज़े से लंडन भीज़ दिया जाता है और जब वो 5 साल बाद वापिस आता है तो देखता है कि सब कुछ बदल गया वो गाउ में जैसे कि उसके भाई महिंदरे की डेथ हो गई है और पूरे गाउ में दैथ हो रही है गाउ के आदमी लोगों की और सबका मानना है कि कोई चुड़ैल ने मारा है सबको और वो देखता है कि बुलबुल उसकी भावे ही पहले से काफी बदल गई है और फिर आके क्या होगा फिल्म में ये जानने के लिए आपको फिल्म ही देखनी पड़ेगी और साथ ही इस फिल्म में वोमेन इंपार्मेंट को लेकर काफी हीडन मैसेजेस है लेकिन फिर बात वही आजाती है कि मूवी में कुछ इलोजिकल पॉइंट्स भी है और साथ ही मूवी का वो रेट थीम जो स्टार्टिंग में तो अच्छा लगता है पर आगे जाके आँखों को चूबने लगता है और इनी सब वजों से मैं इसके प्लॉट को देना चाहूंगा 2.5 आउटो 5 स्टार्स और बात करें एक्टर एंड यर पर्फॉर्मेंसेस की तो हमें इस फिल्में जिसकी एक्टिंग सबसे अच्छी लगती है तो वो है बुलबुल का रोल निभा रही एक्ट्रेस त्रीप्ती की मतलब यार जब भी वो स्क्रीन में आती है तो अपना बना लेती है और उनकी आखों से उनकी एक्टिंग छलगती है और साथ ही राहूल बोस जिनोंने डबर रोल किया है फिल्में उनकी भी एक्टिंग हमें अच्छी लगती है पतला जब भी वो स्क्रीन में आते है तो कु बहुत अच्छी लगती है मेरा मतलब है जब भी वो स्क्रीन मे में होती है तो हमें कुछ नेज़ीव औराम है जालता है और साथ ही अविनाज लाः stan 역 all किया है तो direction इस film का बहुत ही अच्छा है मेरा मतलब है कि जो 1880 का बेंगाल दिखाया है वो हमें काफी अच्छा लगता है और साथ इस film के costume design भी बहुत अच्छे है और अब बात करें screenplay की तो वैसे तो ये film साड़े एक गंटी की है पर फेर भी film हमें थोड़ा बोर करती है और इसे 30-40 मिनिट्स रेड्यूस करके short film भी बना सकते थे और इसी वज़े से मैं direction and screenplay को overall rating देना चाहूंगा 2.5 out of 5 stars और अब मैं बात करूं film के BGM की तो काफी जगया पे हमें film का BGM अच्छा लगता है और काफी जगया पे वही पुराने Bollywood film का background music की याद दिलाता है और इसी वज़े से मैं BGM को देना चाहूंगा 2.5 out of 5 stars और अब बात करें मेरी final rating की तो मैं इस film को देना चाहूंगा 2.5 out of 5 stars क्योंकि इसकी अच्छी cast और थोड़ी सी unique story के लिए और अगर इसका execution थोड़ा और अच्छा होता और illogical scenes पे ध्यान दिया चाता तो ये film must watch बन सकती थी तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like कीजिए और इस चैनल को subscribe कीजिए और साथ ही बादिमर notification bell को भी on कर देना ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊ तो सबसे बहले आप देख सके और अगर आपके movie देख ली तो आप क्या सोचते वो comment section में बता सकते और साथ ही आप चाहते हूँ में कौन सी movie ये web series के review करूँ तो वो भी comment section में बता देना तो अब मैं मिलूँ आपको कोई नई वीडियो में कोई नई movie ये web series के review के साथ तब तक के लिए मैं movie सहरा signing off तब तक करूँ करूँ नई जिए झाल